हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है GulfIdea चैनल पे। दोस्तों, अगर आप देश दुनिया की खबरों से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को अभी आप तुरंत सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्रेस कर ले। दोस्तों, जो कतर की सबसे बड़ी अभी अपडेट आ रही है, Qatar Medical Centre के बारे में आ रही है, कतर फ़्लाइट की फ़्लाइट की जो डेट, स्टार्टिंग डेट क्या है उसके बारे में आ रही है। दोस्तों, जो कतर मिनिस्टर है अभी कुछ दिन पहले ही अनाउंस किया था कि जो Qatar Medical Centre है उस, उसका जो डेट का जो अनाउंसमेंट होगा वो वो कुछ ही दिनों में अनाउंस हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, जो कतर के मिनिस्टर है उसने आज डेट का अनाउंस कर दिया है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो Qatar Medical Centre है, जो कतर फ़्लाइट है, जो कि अभी अभी तो दोस्तों सिर्फ स्पेशल फ़्लाइट चल रही है। लेकिन दोस्तों, मैं बात करूं कि जो नॉर्मल फ़्लाइट है, जो पहले लॉकडाउन के पहले जो फ़्लाइट चलती थी नॉर्मल कंडीशन में, वो फ़्लाइट कब स्टार्ट होगी, इस मैं आपको इसी के बारे में आपसे मैं बात करूंगा। दोस्तों, जो जो Qatar Medical Centre है उसका जो डेट का अनाउंसमेंट हुआ है दोस्तों, अभी कुछ ही दिनों पहले एक नोटिस जारी कर दिया था कतर मिनिस्टर की तरफ से कि जो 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 Qatar Medical Centre है, जो कि दोस्तों इसके ज़रिए जो वीज़ा प्रोवाइड की जाती है, तो वी, वीज़ा का जो डेट है वो तो अनाउंस हो चुका है। लेकिन अब आपसे मैं बात करूँ मैं आपसे बात करूँगा कि जो Qatar Medical Centre है उसका जो डेट का अनाउंसमेंट हुआ है दोस्तों, वो है पंद्रह दिसंबर से। ये जो ये जो पंद्रह दिसंबर से जो ये जो डेट अनाउंस हुआ है दोस्तों, ये कंफर्म है कि Qatar Medical Centre पंद्रह दिसंबर से ओपन हो जाएगी। और जो भी प्रोसेस है, जो भी वर्क है वीज़ा को लेकर या फिर और कोई चीज़ की कोई चीज़ लेकर, हेल्थ को लेकर, सारी चीज़ इसमें होगी। जो जो कि इस इस Qatar Medical Centre से आपको जो वीज़ा प्रोवाइड की जाती है यहीं से की जाती है, जो कि आपका मेडिकल टेस्ट होने के बाद आपको फिर वीज़ा प्रोवाइड की जाती है। अब मैं बात करूँगा दोस्तों, जो कतर फ़्लाइट है वो किस डेट में स्टार्ट हो रही होगी, जो कि रेगुलर फ़्लाइट जिसे कहते हैं। जो कि पहले दोस्तों लॉकडाउन से पहले जो नॉर्मल फ़्लाइट चलती थी कोई भी देश के लिए, कतर के लिए, तो उसकी जो डेट है दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो कतर फ़्लाइट की जो डेट है वो अभी कुछ दिन पहले ही अनाउंस हुआ था, लेकिन कुछ कारण से इसकी जो अनाउंसमेंट डेट है वो एक्सटेंड हो गई थी। लेकिन लेकिन आ, लेकिन दोस्तों आज के दिन ही कतर मिनिस्टर ने एक डेट अनाउंस किया है कि जो जो भी कतर की जो भी नॉर्मल फ़्लाइट है, जो भी देश के लिए नॉर्मल फ़्लाइट आएगी, चाहे वो हाई रिस्क कंट्री वाले हो चाहे वो लो रिस्क कंट्री वाले, जो अभी जिस देश में भी महामारी चल रही है उस देश को अभी बैन लगा दिया गया था। लेकिन लेकिन दोस्तों धीरे धीरे हर देश पर बैन हटा दिया गया हट हट हटा दिया गया, जो कि अब अब नॉर्मली कतर आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अभी कतर फ़्लाइट जो है, जो भी रेगुलर फ़्लाइट है, चाहे वो चाहे वो इंटरनेशनल फ़्लाइट आप कह लें या फिर आप कोई भी कंडी या फिर कोई भी आप नॉर्मल फ़्लाइट कह लें या फिर आप दोस्तों आप रेगुलर फ़्लाइट कह लें, जो कि इसकी जो स्टार्ट होने की डेट है दोस्तों इकतीस दिसंबर स्टार्ट होने की संभावना है। सम, संभावना है दोस्तों, हो सकता है इस डेट को एक्सटेंड भी किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो नॉर्मल फ़्लाइट जो नॉर जो जो रेगुलर फ़्लाइट जो स्टार्ट होने की डेट है वो इकतीस दिसंबर को स्टार्ट होने की चांस है। और जो Qatar Medical Centre है इसकी डेट कंफर्म है कि पंद्रह दिसंबर से medical Qatar medical centre open हो जाएगी। और दोस्तों जो भी फैसिलिटी आपको मिलती थी फ़्लाइट में और Qatar Medical Centre में जो कि आपको वीज़ा प्रोवाइड किया जाता है, वो सब कुछ ओपन हो जाएगी। दोस्तों आप इसी तरह रोज़ गल्फ़ के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें और मेरे चैनल को प्लीज़ अभी आप शेयर भी कर दें। Thank you.